दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Devesh. दोस्तों पूरी दुनिया को आप लाइन से खड़ा कर दीजिए, सबके सब शीश झुकाएंगे श्री महालक्ष्मी जी के सामने। उन्हीं श्री महालक्ष्मी जी को समर्पित है आज का दिन शुक्रवार, इसलिए धन की देवी को धन्यवाद देने का जो मौका है उसका लाभ उठाइएगा। साथ में दोस्तों आप में से जो लोग हमारे व्यूअर्स हैं वो आत्मनिर्भर investor, futures and option course join कर सकें तो आपके फीडबैक के आधार पर हम लेके आ रहे हैं नया ऑफर जिसमें आपको लाभ मिलेगा 60% तक के डिस्काउंट का। आपको बस श्री चार्ट महालक्ष्मी जी की जय हो इस कोड का इस्तेमाल करना होगा। अब दोस्तों रोजाना सुबह और शाम दो बार हम आपके लिए छह छह खबरें लेकर आते हैं। उसी क्रम में आज हम चर्चा करेंगे कि भाई साहब ब्रिटेन साहब में ऋषि सुनाक साहब को भाई साहब फालतू में परेशान किया जा रहा है। तो भैया Ukraine में जो पूंछ कटी छिपकली हैं जेलेंस्की साहब, वो भैया हथियारों के चक्कर में भड़बड़ा रहे हैं। Germany उनको टैंक नहीं दे रहा, तो Germany का कहना है कि साहब हम तो भारत के साथ एग्रीमेंट करेंगे। साथ में Jammu Kashmir में भैया बहुत बड़ी जड़ी बूटियां मिली हैं, तो Adani ने बहुत बेहतरीन डिसीजन लिया है। और तो और अमेरिकन कंपनी ExxonMobil ने बहुत बड़ा ऐलान किया है भारत में कच्चे तेल के भंडारों को लेकर। छह की छह खबरें आपसे जुड़ी हुई हैं, प्रभावित करेंगी आपको, मजा आएगा पक्के से। सबसे पहले दोस्तों सुनाक साहब वीडियो बना रहे थे, एक दो मिनट के लिए उन्होंने seat belt उतार दिया, इसी चीज का बतंगड़ बन गया। अरे भैया seat belt नहीं लगाया वीडियो के लिए, माफी मांग ली बंदे ने, फाइन देने को तैयार हैं, आगे बढ़ो। लेकिन ब्रिटेन के जो कम्युनिस्ट लोग हैं वो हाथ धो के जो है सुनाक साहब के पीछे पड़ गए हैं कि तुम्हें जो है seat belt लगाना नहीं आता, इकोनॉमी को क्या संभालोगे। कुल मिला के ये बाल की खाल निकाल रहे हैं। जबकि Europe की ये हालत है, तब जो है जेलेंस्की साहब बोल रहे हैं कि भैया जल्दी से टैंक दे दो, सर्दियों में भैया फ्रंट लाइन फ्रीज हो रखी है, रूसी और Ukraine अपनी अपनी जगह पर खड़े हुए हैं, कोई आगे नहीं बढ़ पा रहा है, आगे बढ़ना है हमें, उसके लिए टैंक दे दो। Germany से मांगे हैं, Europe से मांगे हैं लेपर्ड टैंक, लेकिन Germany के भैया घुटने कांप रहे, टैंक कहां से देंगे वो। उनका कहना है कि हम तो लेपर्ड देने को तैयार हैं, लेकिन पहले अमेरिका से अब्राम लेके आओ। अमेरिका देखिए कितना होशियार देश है, अपने खुद के अब्राम टैंक नहीं देंगे, उल्टा Germany पर दबाव डाल रहे हैं कि तुम भैया लेपर्ड दे दो। अरे Germany लेपर्ड तो दे दे टैंक, लेकिन पुतिन साहब वहां अरमाटा उतार देंगे। पुतिन साहब के पास भी जो है एंटी टैंक गन है। पॉइंट यह है कि ये लड़ाई को सुलझाने के लिए ऊपर, खत्म करने के ऊपर किसी का फोकस नहीं है, सिर्फ भड़काने का प्रयास कर रहे हैं, हथियार बेचने का, मुनाफा कमाने का अवसर ढूंढ रहे हैं, कुर्बानी दे रही है Ukraine की आम जनता। लेकिन इस पूरे घटनाक्रम से हमें एक बार फिर सीखने को मिलता है कि भैया अगर युद्ध लड़ने जाना हो तो किराए के हथियारों के दम पर आप युद्ध नहीं जीत सकते भाई साहब, ये हमें शक्ति पहले पैदा करना होगी युद्ध में जाने के पहले। इसलिए जबकि Germany में भी माथा फोड़ी चल रही है कि साहब लेपर्ड दें कि ना दें, तभी Germany के चांसलर ने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में बोला है कि साहब हमें भारत के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करना है और हम बिल्कुल शिद्दत से लगे हुए हैं। भाई साहब देखो, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करना चाहिए कर लो, लेकिन होना चाहिए वो फ्री। अगर भारत को लाभ नहीं दिखा तो भैया कोई जबरदस्ती नहीं है कि हम एग्रीमेंट करेंगे। इसलिए फेयरनेस के साथ यदि आपको फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नहीं करना है तो भैया खोटी करने के लिए टाइम हमारे पास भी नहीं है। इसी बीच दोस्तों आपको जानकारी है हमारे यहाँ गंदे पानी की बहुत बड़ी समस्या है। तो Adani ने कहा कि साहब हमने सीमेंट प्लांट भी बना दिए, हमने कोयला भी खोद लिया, बिजली भी पैदा कर ली, बंदरगाह भी बना लिए, बोले अब हम पानी साफ करेंगे। तो ये बहुत जरूरी है। कारण ये है कि Adani को एक चीज आती है बस, वो क्या है कि ये सरकारों से काम निकलवा लेते हैं। और आप सब छोड़ दीजिए, अभी कुछ दिनों पहले इन्होंने केरला की कम्युनिस्ट सरकार से काम निकाला है। केरला की सरकार ने बंदरगाह के लिए जमीन खाली करवाई है। तो पॉइंट यह है, चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस हो, कम्युनिस्ट हो, कोई पार्टी बनी रहे, Adani साहब का काम नहीं रुकता। तो यदि वाटर ट्रीटमेंट की फील्ड में Adani साहब उतरते हैं तो इनका रास्ता तुलनात्मक रूप से आसान होगा। इनके किसी प्रोजेक्ट में सरकारें और पार्टियां कोई टांग नहीं अड़ाती। विरोध करने के लिए, हवाबाजी करने के लिए, मीडिया में खबरें डालने के लिए कुछ उल्टी सीधी बातें कर लें, वो बात अलग है। लेकिन आप देख लीजिए राहुल गांधी कितना भी उल जलूल बकवास कर लें Adani के खिलाफ, लेकिन Adani के प्रोजेक्ट को सबसे पहले हरी झंडी राजस्थान की सरकार दिखाती है। इसलिए भाई साहब इनका काम नहीं रोकने वाला। हमें लाभ ये है कि अगर सीवेज का पानी ट्रीटमेंट होने लगा, साफ पानी हमें मिलने लगा, तो भैया पानी तो मूलभूत जरूरत है, इसलिए ये बहुत अच्छा कार्यक्रम है, जल्दी होना चाहिए। इसी बीच दोस्तों Jammu Kashmir में जड़ी बूटियां हैं, ये हमें सदियों से पता हुआ है, ये पारंपरिक ज्ञान है। जिन जड़ी बूटियों को देश भर में लगाने के लिए खासा पसीना बहाना पड़ेगा, वो जड़ी बूटियां अपने आप उगती हैं Jammu Kashmir में। और यही Jammu Kashmir की संपदा है जिसके ऊपर लड़ाई छिड़ी हुई है पाकिस्तान के साथ। लेकिन अब जो है 370 हट गई है तो भारत उनको करने लगा है एक्सपोर्ट। और दोस्तों Jammu Kashmir के गांवों से बच्चे पढ़ने जाते थे शहरों में, अब वो लौट के आ रहे हैं। बोले क्यों आ रहे हैं लौट के? बोले इसलिए कि हम जो है केसर के फूल तोड़ेंगे, केसर का उत्पादन करेंगे। देख लो आप, बंदूकें उठाने वाले लोग अब केसर की पत्तियां तोड़ रहे हैं। ये है परिवर्तन जो उन लोगों को नहीं दिखेगा जिनको 370 से प्यार था। दुनिया में जो Organic-Pharma का धंधा है उस पर कब्जा है अमेरिका का। दुनिया भर में ऐसी जड़ी बूटियां बिकती हैं जो प्राकृतिक ढंग से हो गए लेकिन स्वास्थ्य को लाभ पहुंचाएं, और इस प्रकार की जो जड़ी बूटियां हैं वो Jammu Kashmir में बिखरी पड़ी हैं, इसलिए उत्पादन करने की कोई टेंशन नहीं है। हमें देखना है सिर्फ एक्सपोर्ट का काम, और वो करने में मोदी सरकार वैसे ही अव्वल दर्जे पर है। इसी बीच दोस्तों, जब भी हम चर्चा करते हैं कि भारत के पास बहुत बड़े तेल के भंडार हैं, कमी हम में है जो हम उन्हें खोज नहीं पाए, तो लोग बाग कहते हैं कि तुम तो मोदी से बड़े फेवकू हो, फालतू में हवाबाजी करते रहते हो, तुम्हारे हिसाब से तो रोज भंडार निकल जाएगा। अरे भैया, हम कोई बात नहीं कहते, आप तो भैया हमारी बात छोड़ दो। ExxonMobil का नाम तो सुने हो कि नहीं सुने हो? नहीं सुने हो तो गूगल पे सर्च कर लो, अमेरिकन कंपनी है और इनका कहना है कि भारत की जो जियोलॉजी है वो गयाना के जैसी है। गयाना में अभी हाल ही में सबसे बड़े भंडार निकले हैं, तो उनका कहना है हम भारत में भी निकाल देंगे। और भारत में जिस तरह का तेल का भंडार है, गैस का भंडार है, उसे खोजने के लिए जो टेक्नोलॉजी है वो ExxonMobil के पास है। ये ExxonMobil खुद कह रही है भैया, हम नहीं कह रहे। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि अब दिक्कत कहां पर है? तो ExxonMobil ने कहा है कि साहब हमें सरकार से कानूनी सुरक्षा चाहिए। बोले क्यों? बोले इसलिए क्योंकि हमारा वेनेजुएला का अनुभव खराब है, हमने कुएं खोदे फिर सरकार ने उनको हथिया लिए। हम जो है प्रोडक्शन करें तो हम जो है मार्केट दाम पर बेच नहीं सकते, हम अगर प्रॉफिट कमाएं तो सरकार टैक्स ठोक देती है। और दोस्तों कल हमने ओएनजीसी के हवाले से भी चर्चा करी थी कि ये हमारा क्या पाखंड है कि दूसरे देशों की कंपनियों को हम प्रॉफिट कमाना दे सकते हैं, दूसरे देशों से हम मार्केट दाम पर कच्चा तेल खरीद सकते हैं, लेकिन अपने देश में अपने भंडार से अगर कच्चा तेल निकले तो हमें सस्ते में चाहिए। ऐसा कैसा अन्याय है भाई साहब? अरे भैया पैसा हमारे देश में रहेगा, इसलिए कोई कंपनी हमारे देश में प्रोडक्शन करने के लिए खर्चा कर रही है तो उसे पैसा कमाने का अधिकार है। पैसा कमाना, धन कमाना कोई जुर्म है क्या भाई साहब हमारे देश में? अभी तक भैया जुर्म बना रखा था, तो परिणाम हमारे सामने है कि हम सबसे अधिक इंपोर्ट करते हैं कच्चे तेल का। हम गरीब बने हुए हैं इसीलिए कि भैया हम कच्चा तेल इंपोर्ट करते हैं। तो हमने जो है कंपनियों को सुरक्षा देनी होगी, उनको प्रॉफिट कमाने देना चाहिए, हमारा इंपोर्ट का खर्चा कम होगा, गरीब से अमीर बन जाएगा भारत। इसलिए ExxonMobil की, ओएनजीसी की जो डिमांड है उनको मद्देनजर रखते हुए भारत सरकार ने सुधार कार्यक्रम चलाने चाहिए ताकि सबका भला हो। कुल मिला के एक संतुलन स्थापना की जरूरत है और वह मोदी सरकार करेगी, ऐसा हमें पूरा विश्वास है। अब दोस्तों आप में से जिन जिन को आत्मनिर्भर इन्वेस्टर, आत्मनिर्भर फ्यूचर्स एंड आत्मनिर्भर ऑप्शन कोर्स ज्वाइन करना है वो ध्यान से सुनिएगा। श्री महालक्ष्मी जी को समर्पित आज का दिन है तो आज से ही हम चालू कर रहे हैं ऑफर। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर आप क्लिक कीजिएगा और व्हाट्सएप पर आप हमें कोड दीजिएगा, जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी की। ये कोड जैसे ही आप देंगे वैसे ही आपको 60% तक का जो डिस्काउंट है वो एप्लीकेबल हो जाएगा। हम जो है 26 जनवरी और बसंत पंचमी के डबल धमाके के अवसर में ये विशेष ऑफर लेके आए हैं, उसका लाभ उठाइएगा। धन्यवाद। जय श्री राम।